आजादी का अम्रेत महस्वनू समर्पेत आजादी का सफ़रत है दसे पारती आजादी विच योगदन पॉण वाले वाकवाक मने परमने दे गुम्नाम आजादी संग्राम्य दे जीवन दे पहलू अतो तोहानू जानू कर्मों देयां इस तो इलावा आजादी दसंगर्ष्णा जुडियां होर गतिविद्यां बारे भी दास्तियां आजदी काड़ी पिच आसी तोहानू क्रांतिकारी सुतंतर्ता सिंधानी आते इंडियन इंडिपेंडेंस लीग दे संस्थापक रास पहारी बोस आते मल्याली लिखक वायकम मह होमाद बशीर बारे चांकारी दे रहे हैं रास बिहारी बोस दा जनम 25 मई 1886 नू वर्द मानवेच होया सी उनाने बंगाल वांडते अंग्रेजान दा पूर जोर विरोध कीता सी अलिपूर साजिश दे बाद 1909 विच बोस देरा दून चले कए देरा दून चो क्रांती कार्यानल मिलके कम करन लगे एसे दुरान ओ उत्तर परदेश ते पंजाब दे आरे समाजी क्रांती कार्यां दे संपर्क विच विच वियाए दिल्ली चो तही दिसंबर 1912 नू वाइसरे हार्डिंग ते हमले दे बाद अंग्रेश सरकार ने रास बिहारी बोस नू मोस्ट वांटेड एलानया सी 1913 मिच बंगाल विच आई हाड दुरान ब्राहत कारजा मिच रास बिहारी जुट गए इसे दुरानों मशूर क्रांती कारी बागा जतिन दे संपर्क विच चाए एस तो बाद बोस गदर अंदोलन दे प्रमुक क्रांती कारी बाण गए इससे दुरान अंग्रेश सिरकारदा दमन चक्कर जारी रिया एस दी वजानल ज्यादतर क्रांती कारी गिरिफतार कर ले गे प्रंतु रास बिहारी ब्रिटिश खूफिया वे पागतो बचंच सफल रहे ते 1915 विच जापांच चले गए जापांच बोस ने ऐपन पिले मादवन नायरनाल मिल्क के काम शुरू कीता अते विदेश्याच पार्ती सुतंतरता संघर्ष दे समर्थनली जापानी अधिकारियानों मनौन विच महत्त पुरुन पुमिका निबाई उनिसोब ताली विच बोस ने टोकियो च रहरे पार्तियां दा एक सम्मेलन आयोजित कीता एक सम्मेलन दुरान इंडियन इंडिपेंडेंडन्स लीग स्थापित करन दा फैसला कीता क्या बैंकॉक विच लीग दे दूजे सम्मेलन्च पास परस्ताव विच सुभाश्चंदर बोस नू अंदोलन दे नेता दी जिम्मेवरी संबालन दी अपील कीती गई लीग ने दूजे विश्व युद दुरान जापान द्वारा बंदी बनाएगे पार्थी कैदियानू अजाध हिंद फौजविच पर्थी होंदा सद्दा दिता कैप्टन मोहन सिंग अते सरदार प्रीतम सिंग नाल बोस ने पहली स्तंबर उनी सो बताली नू इंडियन नैशनल आर्मी दे गठन विच महत्त पुरुन पुमिका निबाई जेसनू बाद विच अजाध हिंद फौज दे ना नाल जानेया गया जापान सिरकार ने बोस नू ओर्डर अफ दा राइजिंग सन नाल सनमानित कीता बद किस्मती नाल बोस नू टीबी ने जकर लिया ते 21 जनवरी उनी सो पंताली नू टोकी उच उनादा देहां थो गया महान सुतंतर्ता सैनानी नू कोट कोट नमन असियाज सुतंतर्ता सैनानी ते मल्याली लेखक वायका मुहम्मद बशीर नू याद कर रहा उनादा जनम 21 जनवरी 1908 नू कोटे आम ते तलाले वया प्रामबू छोया सी उनानू प्यारनाल बेपोर सुल्तान किया जानता है बचपन तो ही बशीर गांधी बादी दर्शन ते विचार ताराप्रती अकर्शित सन 1903 विच नमक सते ग्रेविच पाग लेली मालाबार जिला पांचे बशीर नू गिर्फतार करके कनूर जेल पे इतता गया मार्च 1981 विच गांधी इर्विन समझाते तो बाद बशीर ते उना दे साथी 600 कैदिया नू रहा करदता गया रहाई तो बाद उनाने ब्रिटिश विरोधी अंदोलन संगठित कीता आते क्रांती कारी पत्रिका उजीवनम दे संपाधक बाण गये एस तो नराज अंग्रेश सरकार ने उना दी गिर्फतारी दा वारंट जारी कीता गिर्फतारी तो बचदे हुए उनाने साथ साल तक पारत एशिया आते अफ्रीका दिया कही थावां दी यात्रा कीती उन्नी सो इक ताली विच बशीर नू कोटे आमतो गिर्फतार का लिया गया ते टाई साल दी कैदी सजा दिती गई बशीर नू क्रांती कारी ने मरता पूर्वक लेखन शेली ली जानेया चानता है उन्नानू 1982 विच पदम शिरी नलसन मानेत कीता गया 5 जुलाई 1994 नू उना दादे हांथ हो गया महान देश बगत नू नमन